Hero यानी नायक, यह शब्द सुनते ही हमारे जहन में एक ही छवि बनती है और वो होती है एक लंबी चौड़ी पर्सनैलिटी, दमदार आवाज और आकर्षक चेहरे वाले किसी जवान व्यक्ति की, जिस पर पूरी तरह से खरे उतरते हैं टीवी शो cid के सीनियर इंस्पेक्टर दया यानी dayanand shetty. लगभग बाईस वर्षों तक अपने असल नाम के साथ टीवी पर छाए रहने वाले दया के असल जिंदगी की कहानी भी बेहद दिलचस्प है। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग सूर्यवंशी और आप देख रहे हैं narad tv. किसी भी इंसान की मंजिल कहाँ है इसका पता उसको भले ही ना हो, फिर भी उसे वह राह एक दिन मिल ही जाती है जो उसे मंजिल तक पहुंचाती है, बशर्ते कि वह कभी राह से भटके नहीं। एक बिजनेसमैन के परिवार में ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को जब dayanand shetty का जन्म हुआ था तो सबने यही सोचा था कि उन्हें अपनी फैमिली बिजनेस को संभालने के लिए एक वारिस मिल गया है, लेकिन भविष्य में क्या होना है इसकी कहानी शायद वक्त पहले से ही तय कर चुका था। कर्नाटक के मंगलोर शहर में जन्मे दया ने अपनी शुरुआती पढ़ाई उडुपी से संपन्न की। उनके पिता श्री चंद्र प्रकाश शेट्टी एक होटल व्यवसायी हैं जो कभी एक स्पोर्ट्समैन भी हुआ करते थे। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ चौसठ तक वे वेट लिफ्टिंग के एक चैंपियन भी रह चुके हैं। दया की मां का नाम श्रीमती उषा शेट्टी है और दया की दो बहनें भी हैं जिनका नाम है नैना और संध्या। अपने माता पिता और दो बहनों के साथ मैंगलोर में बचपन और किशोरावस्था गुजारने के बाद जब उनके पिताजी ने अपना बिजनेस मुंबई में शुरू किया तो दया भी परिवार के साथ मुंबई आ गए। यहाँ कर बांद्रा के रिजवी कॉलेज से उन्होंने कॉमर्स की पढ़ाई पूरी की। दोस्तों, बहुत कम लोग जानते होंगे कि अपने पिता की तरह दया भी एक स्पोर्ट्समैन रह चुके हैं और कभी वे शॉर्ट पुट और डिस्कस थ्रो के चैंपियन भी हुआ करते थे, लेकिन अपनी लेग इंजरी की वजह से उन्हें अपना स्पोर्ट्स करियर खत्म करना पड़ा। अपने खेल जीवन के दौरान उन्होंने कई अवार्ड अपने नाम किए थे। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में वे महाराष्ट्र के डिस्कस थ्रोअर के स्टेट चैंपियन भी रह चुके हैं। पढ़ाई के दौरान दया अन्य गतिविधियों के रूप में स्पोर्ट्स के साथ साथ अभिनय भी किया करते थे और जब उनके आसपास के लोग उनके अभिनय की सराहना करने लगे तो उन्होंने थिएटर करना भी शुरू कर दिया। हालांकि दया कहते हैं कि मेरा दूर दूर तक कोई इरादा नहीं था कि मैं अभिनेता बनूं, मैंने कभी इस बारे में नहीं सोचा था। हम शेट्टी हैं तो जाहिर सी बात है कि हमारा होटल व्यवसाय है और मुझे भी इसी व्यवसाय को आगे बढ़ाना था। टीवी पर आने से पहले दया ने मॉडलिंग भी की है, हालांकि वो काम उन्हें इत्तेफाक से ही मिला था। दरअसल वे अपने किसी दोस्त के ऑडिशन में उसके साथ गए थे, जहां एड एजेंसी के ऑफिस के बाहर खड़े होने के बावजूद भी लोगों का ध्यान दया पर चला गया और बतौर मॉडल इन्हें सेलेक्ट कर लिया गया। ऐसा ही कुछ उनके साथ cid से जुड़ने में भी हुआ था। दोस्तों, आपको यह जानकर ताज्जुब होगा कि जब दया को cid की भूमिका का ऑफर मिला तो उन्होंने साफ तौर पर मना कर दिया था। दरअसल वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब cid के maker B P Singh C I D show के लिए ऑडिशंस ले रहे थे, उसी दौरान दया को उनकी कम्युनिटी के एक प्रोग्राम में स्टेज पर प्ले करते हुए उनके दोस्त संजय शेट्टी, जो cid के निर्देशकों में से एक थे, उन्होंने देख लिया। दया की दमदार आवाज, पर्सनैलिटी और उस प्ले में उनकी परफॉर्मेंस को देखकर उनसे पूछा था कि वे उनके साथ cid शो में क्यों नहीं जुड़ जाते। इस पर दया ने सीधे सीधे मना करते हुए कहा कि उन्हें इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। दया इस काम से दूर भाग रहे थे, लेकिन संजय शेट्टी उनके दोस्त थे और उन्होंने निर्देशकों और निर्माताओं से उनके लिए बात भी कर ली थी, इसलिए मजबूरन दया को उनकी बात रखनी पड़ी और ऑडिशन के लिए जाना पड़ा। बहरहाल जब वे ऑडिशन के लिए गए तो उन्हें तीन पेज के डायलॉग को याद करके बोलने को दिया गया, लेकिन एक बेहतरीन थिएटर आर्टिस्ट होने के नाते उन्होंने पांच मिनट में ही उसे तैयार करके अपना ऑडिशन दे दिया। दया की इस प्रतिभा से वहां मौजूद सभी लोग बहुत प्रभावित हुए। हालांकि उन्हें निर्माता बी पी सिंह ने हिंदी सुधारने के लिए मनोहर कहानियां जैसी किताबें पढ़ने की सलाह दी, जिस पर दया ने हाथ जोड़कर कहा कि सर आपसे मिलने के लिए बुलाया गया था, बस इसलिए आ गया। यह कहकर दया वहां से निकल आए। हालांकि एक महीने बाद ही उन्हें शो के मेकर्स ने फोन करके बताया कि उन्हें सेलेक्ट कर लिया गया है। दोस्तों, कम लोगों को याद होगा कि शो की शुरुआत में दया उन पुलिस वालों में से एक थे जो पीछे खड़े रहते हैं, और इसका कारण था कि तब इस शो में ए सी पी प्रद्युम्न के साथ आज के मशहूर फिल्म डायरेक्टर आशुतोष गोवारीकर मुख्य किरदार इंस्पेक्टर वीरेन के रूप में हुआ करते थे और उस वक्त वही शो के स्टार थे। वे सीनियर इंस्पेक्टर हुआ करते थे और दया बतौर जूनियर इंस्पेक्टर उनके पीछे खड़े रहते थे। लेकिन समय के साथ साथ दया शो का अहम हिस्सा बन गए और यह सिलसिला लगातार बाईस वर्षों तक चलता रहा। दया के किरदार का नाम भी दया रखने के पीछे मजेदार वजह है। दरअसल जब दया ने निर्माता बी पी सिंह को अपना असली नाम dayanand shetty बताया तो उन्होंने इस किरदार का नाम भी दया ही रख दिया। दया कहते हैं, मेरा नाम dayanand shetty है और मेरे दोस्त मुझे दया कहकर बुलाते हैं, तो यह मेरे लिए फायदेमंद रहा क्योंकि मैं टीवी में ही नहीं असल जिंदगी में भी दया हूँ। दया बताते हैं कि उन्हें बताया गया था कि यह शो एक साल तक चलेगा, तभी उन्होंने इसके लिए ऑडिशन दिया था। उस वक्त सभी के साथ उनकी भी यही सोच थी कि यह शो ज्यादा से ज्यादा दो साल तक चलेगा, लेकिन देखते ही देखते इस शो को इक्कीस साल से भी ज्यादा समय बीत गया। दया ये भी बताते हैं कि तब वे महज छब्बीस साल के थे जब उन्होंने cid को ज्वाइन किया था और शो बंद होते होते वो अड़तालीस साल के हो गए। cid में दरवाजा तोड़ने के लिए मशहूर दया इस पॉपुलैरिटी पर कहते हैं कि अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान। मेरा काम और किरदार बहुत छोटा था, लेकिन लोगों ने इसे बड़ा बना दिया। इसके लिए मैं दर्शकों का शुक्रगुजार हूँ। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि उन्होंने दरवाजा तोड़ने का कोई रिकॉर्ड तो नहीं रखा, लेकिन अगर वे ऐसा करते हैं तो जरूर उनका नाम गिनीज बुक में दर्ज होता। दोस्तों, dayanand shetty एक बेहतरीन एक्टर होने के साथ साथ एक लाजवाब सिंगर भी हैं। cid के एक एपिसोड में भी वे अपनी सिंगिंग का जादू बिखेर चुके हैं। dayanand shetty ने टीवी शोज के साथ साथ कुछ फिल्मों में भी काम किया है, जिनमें सिंघम रिटर्न्स में उनके किरदार को बहुत पसंद किया गया था। हालांकि इससे पहले वे जॉनी गद्दार जैसी फिल्मों में काम कर चुके थे। इसके अलावा वे फिल्म दिलजले व रनवे में भी नजर आए थे। दया टीवी शो झलक दिखला जा, खतरों के खिलाड़ी आदि शो में बतौर कंटेस्टेंट हिस्सा ले चुके हैं। साथ ही कौन बनेगा करोड़पति और एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी करेगा जैसे शोज में बतौर मुख्य अतिथि भी नजर आ चुके हैं। अन्य शो की बात करें तो एक्टर दया ने cid के अलावा टीवी पर गुटरगू, अदालत और सी I F जैसे शो में काम किया है। बतौर होस्ट एक्टर dayanand shetty सावधान इंडिया से भी जुड़ चुके हैं। इस शो को लेकर दया कहते हैं कि उनके सामने सबसे बड़ी दिक्कत थी अच्छी और साफ सुथरी जुबान में हिंदी बोलना। दरअसल दर्जनों टीवी शोज और फिल्मों में शूटिंग के समय रटा रटाया संवाद स्क्रिप्ट के जरिए बोलना होता है और उनके हिस्से कभी बहुत लंबा चौड़ा संवाद नहीं आया था और इसलिए जब सावधान इंडिया को होस्ट करने के लिए उन्हें ऑफर मिला तो उन्होंने अपना पूरा जोर लगा दिया। इसके लिए वे रोजाना हिंदी अखबार भी पढ़ने लगे ताकि उनकी हिंदी और अच्छी हो। बात करें dayanand shetty के निजी जीवन की तो उनकी पत्नी का नाम स्मिता शेट्टी है और उनकी एक बेटी है जिसका नाम विवा शेट्टी है। दया अक्सर अपनी फैमिली के साथ सोशल मीडिया पर तस्वीरों के जरिए नजर आते रहते हैं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ हमें फॉलो करें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर। हमारे नए चैनल नारदवाणी को अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हुआ हो तो उसे भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
पुण्य कथा सिया राम की सुनाने, गाथा महाभारत के महासंग्राम की गाने, अनेकों पावन पौराणिक कथाओं का लेके उपहार narad tv आ रहा है आपके द्वार। narad tv प्रस्तुत करता है नारद वाणी, सनातन धर्म की अनेकों अद्भुत गाथाओं और जानकारियों से भरपूर अनूठा मंच। तो अभी सब्सक्राइब करें नारद वाणी यूट्यूब चैनल को।